कहानी मिथ्या गर्व। मिथ्या गर्व करने से हानि को छोड़कर और कुछ नहीं मिलता। समुद्र तट के एक नगर में एक धनिक वणिक रहता था। वणिक के पुत्रों को पक्षियों के पालने का बड़ा प्रेम था। उन्होंने जहाँ तरह तरह के पक्षी पाल रखे थे, वहाँ एक कौआ भी पाल रखा था। कौआ बड़ा अभिमानी था। वणिक के पुत्र भोजन करने के पश्चात अपना जूठन कौवे को खिलाया करते थे। कौआ प्रतिदिन जूठन खाने से अधिक हृष्ट-पुष्ट हो गया। हृष्ट-पुष्ट होने पर उसके मन का गर्व और भी अधिक बढ़ गया। वो पक्षियों में अपने को सर्वश्रेष्ठ और सबसे अधिक बलवान समझने लगा। संयोग की बात, समुद्र तट पर कुछ हंस भी उड़ते हुए जा पहुँचे। वणिक के पुत्रों ने जब हंसों को देखा तो वे उनकी सुंदरता पर मुग्ध हो उठे और उनकी बहुत बहुत प्रशंसा करने लगे। कौआ अपने पालकों के मुख से हंसों की प्रशंसा सुनकर जल उठा। उसके मन में हंसों के प्रति ईर्ष्या उत्पन्न हो उठी। वो हंसों के पास जा पहुँचा। कौवे ने हंसों के प्रधान से कहा, तुम सब अपने को सर्वश्रेष्ठ कहते हो। यदि सर्वश्रेष्ठ हो तो मेरे साथ दौड़ की प्रतियोगिता करो। हंसों का प्रधान बोला, हम अपने मुख से अपने को सर्वश्रेष्ठ नहीं कहते। यदि दूसरे लोग हमें सर्वश्रेष्ठ कहते हैं तो इसमें हमारा क्या दोष है? हम बड़ी दूर से मानसरोवर से उड़कर आए हैं। हमें दूर दूर तक उड़ने का अभ्यास है। तुम व्यर्थ ही हमारे साथ उड़ने के लिए हट कर रहे हो। अभिमानी कौआ गर्व भरे स्वर में बोल उठा, तुम्हें दूर दूर तक उड़ने का अभ्यास है तो मैं क्या तुमसे कुछ कम हूँ? मैं उड़ने की सौ गतियाँ जानता हूँ। एक एक गति से सौ सौ योजन तक उड़ सकता हूँ। तुम उड़ने की कितनी गतियाँ जानते हो? कौवे ने गर्व में मत्त होकर अपनी कई गतियों के नाम सुना दिए। हंस ने नम्रतापूर्वक कहा, मैं तो उड़ने की केवल एक ही गति जानता हूँ। अगर तुम उड़ना ही चाहते हो तो मुझे तुम्हारे साथ उड़ना ही पड़ेगा। कौवा और हंस में वाद विवाद हो ही रहा था कि और भी पक्षी वहाँ एकत्र हो गए। कौवे के हट पर हंस उड़ने के लिए तैयार हो गया। दोनों समुद्र की ओर आकाश मार्ग से उड़ने लगे। कौवा अपनी कलाबाजियाँ दिखाता हुआ अधिक तेज़ी के साथ उड़ने लगा। वो तीव्र गति से उड़ता हुआ हंस के आगे निकल गया। किंतु कुछ दूर जाने पर कौवा थक गया। तेज उड़ने के कारण उसके पंख जवाब देने लगे। वो इधर उधर देखने लगा कि कहीं बैठने की जगह हो तो बैठ जाए, पर अनंत सागर में बैठने की जगह कहाँ हो सकती थी। कौवा हताश होकर नीचे की ओर गिरने लगा। वो नीचे समुद्र की लहरों पर गिरता था और फिर ऊपर उठ जाया करता था। उसके पंख पानी से भीग गए थे। हंस अपनी स्वाभाविक गति से उड़ता हुआ कौवे के पास पहुँचा। वो कौवे को नीचे गिरता और ऊपर उठता हुआ देखकर बोला, कौवे जी महाराज, क्या उड़ने की ये भी कोई गति है? आप क्यों बार बार पानी में गिरते हैं और फिर उड़ने लगते हैं? कौआ लज्जित होकर बोला, भाई हंस, मुझे क्षमा कर दो। मुझ पर दया करो, मैं बहुत थक गया हूँ। थकने के कारण पानी में गिर जाता हूँ। यदि मुझे बचाओगे नहीं तो मैं समुद्र में गिरकर डूब जाऊँगा। कौवे की दशा पर हंस के मन में दया उत्पन्न हो उठी। उसने नीचे झुककर कौवे को अपनी पीठ पर बिठा लिया। हंस कौवे को लेकर पुनः समुद्र तट पर लौट गया। कौवा लज्जित हो उठा। जो लोग मिथ्या गर्व करते हैं, वे कौवे के समान ही लज्जित और अपमानित होते हैं। कहानी से शिक्षा। किसी की प्रशंसा को सुनकर ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। अपने को उतना ही समझना चाहिए जितना बल और जितनी योग्यता हो। ईर्ष्या से मत होकर किसी बड़े के साथ प्रतियोगिता नहीं करनी चाहिए। मिथ्या गर्व से लाभ तो कुछ नहीं होता, हानि अधिक होती है। कहानी समाप्त।